हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे DIGESTION AND ABSORPTION chapter में lecture number 5, structure of tooth. जो टीथ की स्ट्रक्चर है उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। सबसे पहले the tooth is made up of three part on the basis of segments, यानी टूथ को हम लोग तीन पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं उसके अलग-अलग सेगमेंट्स के बेसिस पर। फर्स्ट सेगमेंट है क्राउन, सेकंड है नेक एंड थर्ड है root. Crown, the part which is expose, जो बाहर से हम लोगों को दिखाई देता है यानी एक्सटर्नली जिसको आप लोग देख सकते हो, that is the crown part. दूसरा neck part, the part which is hidden under the gums, जो मसूड़ों के अंदर या गम्स में जो छिपा हुआ पार्ट होता है वो नेक पार्ट होता है। And third the root part, root part which is embedded in the sockets of bones, यानी जो हड्डियों के अंदर यानी अपने जोस के अंदर फिटअप रहता है, that part is the root. तो बेसिकली हम लोग रूट के, टीथ के या टूथ के तीन पार्ट्स को हम लोग डिवाइड करते हैं सेगमेंट के बेसिस पर, क्राउन, नेक एंड रूट। ठीक है, क्राउन हो गया अपर, नेक हो गया मिडल एंड लोअर पार्ट हो गया अपना रूट। तीन पार्ट्स होते हैं। <clears throat> स्ट्रक्चरली पहले हम लोग इसके डिस्कशन करते हैं इसकी स्ट्रक्चर से रिलेटेड। ये अपना स्ट्रक्चर ऑफ टूथ है, ठीक है। तो दिस पार्ट, ये पार्ट जो बाहर से दिखाई दे रहा है, दिस वन, यहाँ से लेकर यहाँ तक, इस पार्ट से ऊपर तक का ये वाला पार्ट और इधर ये वाला part, this part is called as crown. फिर ये वाले अपने ये गम्स हैं, ये जो डार्कर स्ट्रक्चर है like this, these are the gums. ये वाला पार्ट अपना हो गया neck. And the third one, ये जो अंदर वाला जो पार्ट है ये सारा का सारा बोन्स के अंदर, ये बोल सकते हो आप लोग, ये स्ट्रक्चरल कंपोजिशन क्या दिखा रखी है, बोन्स की स्ट्रक्चर्स है। तो इस बोन्स पार्ट में जो फॉर्मेशन है, this is the bony part, is this bony part. इस बोनी पार्ट में जो स्ट्रक्चर है उसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, रूट बोल सकते हैं, ठीक है। फिर ये जो ओपनिंग दिखाई दे रही है, यानी रूट के पास में एक हल्का सा होल रहता है बोथ साइड में, दोनों साइड में, उसको ओपनिंग ऑफ रूट बोल सकते हैं। फिर बात कर सकते हैं हम लोग कि मीन्स इसके अंदर लेयर्स का कंपोजिशन होता है, यानी कुछ स्पेसिफिक केमिकल कंपोजिशन प्रेजेंट होते हैं इसके अंदर, टीथ के अंदर इंटरनली, उनके बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात कर रहे हैं हम लोग क्राउन पार्ट के अंदर। क्राउन पार्ट के अंदर जो फॉर्मेशन होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, इनेमल बोलते हैं। ओनली क्राउन पार्ट, ये कहाँ पर लेयर किसकी है, इनेमल की लेयर है, जो हार्डेस्ट सब्सटेंस है, ठीक है, सबसे हार्डेस्ट सब्सटेंस होता है, टूटता नहीं इजीली। इनेमल लेयर होती है ओनली क्राउन पार्ट। ये किस किस पार्ट में होती है, इस पार्ट में, ये जो डॉट डॉट स्ट्रक्चर दिखा रखी है ये ऊपर वाली, ये क्राउन लेयर के अंदर प्रेजेंट होता है या इनेमल बोल सकते हैं इसको हम लोग, फर्स्ट लेयर।
फिर सेकंड फॉर्मेशन बोल सकते हैं हम लोग <clears throat> स्ट्रक्चरली, ये वाला जो फॉर्मेशन है दिस वन, ये वाला और ये वाला, ये अपना नेक पार्ट हो गया और ये अपना क्या हो गया <clears throat> रूट पार्ट हो गया। तो आप लोग बात कर सकते हो इसके अंदर भी कुछ लेयरिंग होती है, ठीक है। इस लेयरिंग को भी स्पेसिफिक फॉर्मेशन में बात करेंगे, इससे पहले हम लोग थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले है इनेमल। इनेमल क्या होता है? हार्डेस्ट सब्सटेंस होता है, एक्टोडर्मल इन ओरिजिन। मीन्स जब बेबी की बर्थ होती है तो एब्डोमिनल पीरियड में थ्री जर्मिनल लेयर्स बनती है, उसमें से एक्टोडर्म होता है। उस फॉर्मेशन की वजह से क्या डेवलप होता है? टीथ के इस पार्ट का जनरेशन होता है। Made up of salt of calcium, किसे? कैल्शियम के साल्ट से बना होता है, जैसे calcium phosphate and fluorides, calcium phosphate और fluorides. Chemically enamel is known as hydroxy apatite. Chemically इसको क्या बोल सकते हैं? हाइड्रोक्सी एपेटाइट बोल सकते हैं। Hydroxy apatite basically it has crystalline calcium phosphate. Hydroxy phosphate क्यों एपेटाइट क्यों नाम दिया गया इसका? ये क्रिस्टल्स की फॉर्मेशन में होते हैं। वाइट पार्ट एक्सटर्नली विजिबल, बाहर से दिखने वाला होता है वाइट पार्ट एक्सटर्नली विजिबल, यानी जो बाहर से दिखाई देता है वो नॉन लिविंग होता है, ठीक है। Non living blood vessels contain नहीं करके देता है या नर्व्स नहीं कंटेन करता, इसलिए non living. Found only in the crown part, जो किसमें प्रेजेंट होता है? खाली इस पार्ट में प्रेजेंट होता है, क्राउन पार्ट में ही प्रेजेंट होता है। हाँ, सिक्रेटेड बाय सेल्स, ये इनेमल से जो जिस सेल से सिक्रेट किया जाता है उनको बोलते हैं एमेलोब्लास्ट, एमेलोब्लास्ट बोल सकते हैं, ठीक है, जो इनेमल को सिक्रेट करते हैं। यानी the cells which secrete the hardest chemical enamel is called as ameloblast, ameloblast होती है। फिर नेक्स्ट है, इसके लिए एक स्पेसिफिक नोट है, it is made up of calcium phosphate and fluoride. ये हार्डेस्ट केमिकल से बना होता है। Fluoride is essential for the formation of enamel. Fluoride essential होता है इनेमल के formation, but excess causes a condition known as moulting. अगर बात करें तो बेसिकली इसके फॉर्मेशन के लिए अपने को क्या चाहिए होता है? फ्लोराइड चाहिए होता है। बट फ्लोराइड अगर एक्सेस अमाउंट में हो जाता है तो एक कंडीशन जनरेट होती है, टीथ से रिलेटेड प्रॉब्लम बोल सकते हो, मॉटलिंग बोल सकते हैं। इसमें क्या होता है? Tooth gets deformed and the enamel part is irregular and short start to fall off. क्या होता है मॉटलिंग में? क्या होता है कि इट मीन्स फ्लोराइड के एक्सेस होने की वजह से इनेमल धीरे धीरे डैमेज होने लग जाता है, इरेगुलर हो जाता है और एक टाइम ऐसा आता है टूटने लग जाएगा। ये अपने फर्स्ट पार्ट की बात थी क्राउन की और उसके अंदर जो इनेमल होता है। सेकंड बात करें हम लोग, dentine is secreted by the odontoblast. Dentine किससे सिक्रेट किया जाता है? ओडेंटोब्लास्ट से सिक्रेट किया जाता है, ठीक है। डेंटिन पार्ट है, डेंटाइन पार्ट है। Hard but not as enamel, ये भी हार्ड होता है बट इनेमल के जैसा नहीं होता। वो किससे ओरिजिनेटेड था एक्टोडर्मल से, ये मेसोडर्मल से ओरिजिनल। स्लाइटली पहले येलो, थोड़ा थोड़ा जैसे पीलापन होता है इसमें, वाइटिश येलो बोल सकते हैं हम लोग। Made up of calcium salt, ये भी कैल्शियम साल्ट्स का ही बना होता है, इसलिए एनिमल के जैसे हार्ड होता है बट उतना हार्ड नहीं। Dentine is present everywhere, dentine is present everywhere. अब बात कर सकते हैं हम लोग, ये वाला जो फॉर्मेशन है, ठीक है, ये जो पॉइंट करके दिखा रखा है डेंटाइन, ये डेंटाइन यहाँ से लेकर के यहाँ तक, यहाँ तक पूरा पूरे पार्ट में प्रेजेंट होता है, ठीक है। और इस डेंटाइन को जो सिक्रेट करती है उसको ओडेंटोब्लास्ट बोल सकते हैं। हार्ड होता है, एनिमल के जितना हार्ड नहीं होता, मेसोडर्मल ओरिजिन होता है, स्लाइटली पहले येलो होता है, कैल्शियम साल्ट का बना होता है इसलिए हार्ड होता है। Is present everywhere, सभी जगह पे प्रेजेंट होता है, यानी पूरे के पूरे टिथ के अंदर यहाँ से लेकर के यहाँ तक सारे पार्ट में, जबकि एनिमल कहाँ प्रेजेंट था, खाली क्राउन लेयर के अंदर प्रेजेंट था। ड्यू टू this dentine, इस डेंटाइन की वजह से ही हम लोग जो भी बात करते हैं, जैसे डेंटिस्ट होते हैं, दांत के डॉक्टर होते हैं, वो डेंटिस्ट बोले जाते हैं, और आर्टिफिशियल टीथ को हम लोग डेंचर बोलते हैं। वो किससे बना है वर्ड? डेंटाइन से बना है, डेंटाइन से बना है। और इसलिए जितने भी टीथ से रिलेटेड एस्पेक्ट रखने वाले डॉक्टर्स होते हैं उनको डेंटिस्ट बोलते हैं। All the doctors that related to the tooth are known as dentist. और इसी डेंटाइन से अपना एक पार्ट और बना है, जो आर्टिफिशियल टीथ होते हैं उसको हम लोग आर्टिफिशियल टीथ बोल सकते हैं। थर्ड है अपनी pulp cavity. Pulp cavity is living. Pulp cavity क्या होता है? लिविंग होता है। Pulp cavity is fluid filled connective tissue. इसके अंदर जो लिक्विड भरा होता है उसमें कनेक्टिव टिश्यू का formation. Contain blood vessels and nerves, contain blood vessels and nerves. Living due to this present, यानी इसको आप लोग लिविंग पार्ट बोल सकते हैं। क्यों? क्योंकि इस पार्ट में क्या होती है, ब्लड वेसल्स और नर्व फाइबर्स होते हैं, have sensation. इसमें झंझनाहट या सेंसेशन की रिप्रेजेंटेशन होती है, किसकी वजह से? ब्लड वेसल्स और नर्व्स की वजह से, इसलिए लिविंग पार्ट होता है। तो हम लोग बात कर सकते हैं ये अपनी टूथ की स्ट्रक्चर, तीन पार्ट होते हैं इसके, थ्री पार्ट है, crown, neck and root. Root की जो ओपनिंग होती है उसको आप लोग क्या बोल सकते हो? रूट ओपनिंग बोल सकते हैं। ये स्ट्रक्चर जिसमें ये धंसा हुआ रहता है उसको हम लोग नेक, बोन पार्ट बोल सकते हैं, बोनी पार्ट बोल सकते हो, ठीक है। और ये बोन्स के सैकेट्स, जो के सॉकेट्स होते हैं। अब इसके भी अंदर भी कुछ स्पेसिफिक फॉर्म, क्राउन पार्ट में एक हार्डेस्ट केमिकल होता है, लेयर होती है जिसको एनिमल बोलते हैं, जो क्राउन में ही रहता है। फिर दूसरी आती है अपनी डेंटाइन, पूरी की पूरी स्ट्रक्चर में प्रेजेंट होती है, ठीक है, यानी पूरे टिथ के अंदर। फिर थर्ड अपना पल्प कैविटी पार्ट, ठीक है, सबसे अंदर ही अंदर का जो फॉर्मेशन है this part, ये जो पार्ट है ये अपना पल्प कैविटी होता है। और ये पल्प कैविटी किससे फिलअप रहता है? कनेक्टिव टिश्यू से रहता है। और इसके अंदर ये जो स्ट्रक्चर्स दिखा रखी है, दो लाइनें दिखा रखी, एक इधर से एक इधर से और एक इधर से एक इधर से, एक रिप्रेजेंट कर रहा है ब्लड वेसल को और एक रिप्रेजेंट कर रहा है नर्व टिश्यूज को। हम लोग इसको कलर पेन से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, red for blood vessels and blue flow for nerves. इसी वजह से ये लिविंग पार्ट कहलाता है। तो तीन पार्ट हो गए अपने बेसिकली टिथ के, <clears throat> क्राउन, नेक और रूट। तो क्राउन, नेक और रूट। क्राउन में अपना इनेमल होता है, हार्ड केमिकल पार्ट है, ओरिजिन एक्टोडर्म होता है, कैल्शियम साल्ट से बना होता है और क्रिस्टलाइन पार्ट होता है, क्रिस्टलाइन सॉल्ट्स हैं, ठीक है, और जिससे सिक्रेट किया जाता है उनको अमाइलोब्लास्ट सेल्स बोलते हैं, ठीक है। केमिकली इनेमल को हाइड्रोक्सी एपेटाइट बोल सकते हैं। फ्लोराइड इसके लिए एसेंशियल होता है, बट अगर बहुत ज़्यादा फ्लोराइड हो जाता है तो टूथ एक्सटर्नली डिजनरेट होने लग जाता है, उस कंडीशन को मॉटलिंग बोलते हैं हम लोग। दूसरा है अपना डेंटाइन पार्ट, ये अपने पूरे के पूरे टूथ के अंदर इंटरनली प्रेजेंट होता है, जिससे सिक्रेट किया जाता है उसको ओडेंटोब्लास्ट बोलते हैं। हार्ड होता है एनिमल के जैसे, क्योंकि ये भी <clears throat> कैल्शियम सॉल्ट से बना होता है। मेसोडर्मल ओरिजिन होता है, पहले येलो होता है। डेंटाइन की वजह से ये नाम रखे गए हैं डेंटिस्ट और डेंचर। डेंचर होता है आर्टिफिशियल टीथ और डेंटिस्ट टीथ की स्ट्रक्चर को स्टडी करने वाले या प्रॉब्लम्स को देखने वाले। थर्ड है पल्प कैविटी, सबसे अंदर वाला पार्ट होता है जो अपने डेंटाइन के अंदर होता है। ये लिविंग होता है, इसके अंदर कनेक्टिव टिश्यू होते हैं। लिविंग क्यों होता है? क्योंकि इसके अंदर ब्लड वेसल्स और नर्व्स होते हैं। Thank you.